दोस्तो आज हम बात करेंगे कि Sponsored by, Presented by और Power by क्या होता है दोस्तो वीडियो शुरू होने से पहले आप हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर कर दिले ताकि आपके पास एसे ही helpful वीडियो की नोटिफिकेशन आ सके दोस्तो आप लोगोंने कई बार टिवी पर ये शुब सुने होंगे Sponsored by, Power by और Presented by आपके मन में एक सवाल आया होगा कि इनका मतलब क्या होता है दोस्तो अगर हम बात करें Sponsored by की तो जोस्तो कोई भी विक्ति या कंपनी ऐसे ही किसी शो का खर्टा तो नहीं उठाएगी तो इसका सीज़ा सा जवाब है कि Advertisement के लिए कोई भी विक्ति या कंपनी बिना किसी फायदे के इसे ही किसी चीज़ को Sponsor नहीं करेगी वो सिर्फ इसा अपनी कंपनी या अपनी कंपनी के किसी प्रोडक्ट किसी चीज़ के विग्यापन के लिए करती है जैसा कि आपने यूटूबर देखा होगा कि कई यूटूबर्स जैसा बोलते हैं कि इस वीडियो इस Sponsored by XYZ यानि कि वो जिसे भी Sponsor कर रहे हैं उसका नाम लेते हैं जोस्तो अब आप्टिमिन में ये सवाल उठ रहोगा कि ये Sponsor होता क्या है जोस्तो Sponsor कोई विक्तिस सेंगटन या कोई कंपनी हो सकती है कोई विक्तिस सेंगटन या कंपनी किसी कारेकरम के लिए जीसे की किसी टीवी शो या रियालेटी शो के कुछ एपिसोड का खर्च उटाती है तो वो उस शो के Sponsor बन जाते हैं जोस्तो अगर हम बात करें Presented by की तो Presented by का प्रवयग उस कंपनी के नाम के पहले किया जाता है जो किसी भी टीवी शो या किसी भी एक्टिविटी फंक्शन में होने वाले खर्च का सबसे ज्यादा बड़ा भाग उटाती है पर वो कंपनी उस टीवी शो के Presented बन जाते हैं दोस्तो अब हम बात करते हैं Power by की दोस्तो Power by वो कंपनी होती है जो अपने प्रड़क्ट्स को टीवी शो या रियालिटी शो में प्रड़क्ट्स को यूज करने के लिए दे देती है जैसे कि कोई नया स्पार्टपॉन हो या कोई नया टीवी हो कंपनी अपने फोन या जो भी चीज जो वो बनाते है दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आयाओ तो इसी लाइक कीजी और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेर कीजी और अगर आपको कोई सवाल या सुलेओ तो हमें केमेंट बॉक्स में केमेंट करजिए दरुर बताएं थैंक्स पर वोचिन